सब्सक्राइब कीजिए Fine Investment चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट share market अपडेट्स पाने के लिए। अगर आप नया डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपको कई सारे अच्छे ऑफर्स भी मिलेंगे, साथ ही साथ आपके ipo में अलॉटमेंट के चांसेस भी बढ़ जाएंगे।
आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि go fashion India limited company के ipo का ग्रे मार्केट में आज यानी कि 29 नवंबर 2021 के दिन
क्या प्रीमियम चल रहा है। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और आप हमारे Telegram Channel को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये Telegram Channel एकदम फ्री है, जहां पर मैं आपको ट्रेडिंग कॉल्स प्रोवाइड करता हूं। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जल्दी से जाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आप हमें ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर मैं आपको न्यूज़ अपडेट प्रोवाइड करता हूं। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए, जो ipo है 17 से 22 नवंबर के बीच ओपन था अप्लाई करने के लिए। वहीं प्राइस बैंड की बात करें तो 655 से 690 रुपये के बीच इसका प्राइस बैंड रखा गया था, यानी 690 रुपये में आपको एक share अलॉट हुआ है। और देखिए, अलॉटमेंट की बात करें तो इसका अलॉटमेंट आ चुका है और अगर आपने अभी भी अलॉटमेंट चेक नहीं किया है तो के फिनटेक की वेबसाइट पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। लिस्टिंग की बात करें तो ये ipo कल यानी 30 नवंबर के दिन मार्केट में लिस्ट होने जा रहा है। तो देखिए, लिस्टिंग के पहले अगर प्रीमियम की बात करें तो आज के दिन प्रीमियम करीब 405 से 505 रुपए के बीच चलता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि 690 रुपये में आपको एक share अलॉट हुआ है। 505 रुपये के प्रीमियम के साथ ये ipo करीब ग्यारह सौ पंचानवे रुपये पर लिस्टिंग के संकेत आज के दिन देता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि निचले स्तरों से देखा जाए तो प्रीमियम में अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली है। आपको बता दें कि शुरुआती दिनों में इसका प्रीमियम करीब 220 रुपये के आसपास चलता था और देखिए ये बढ़कर 520 रुपये के आसपास हो गया था, लेकिन मार्केट में कोरोना की सिचुएशन बनी, प्रेशर का माहौल बना, जिसके कारण ये प्रीमियम एक बार फिर गिरकर 300 रुपये तक पहुंच गया था। और देखिए 300 रुपये से अच्छी रिकवरी आते हुए ये प्रीमियम करीब 505 रुपये तक पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। और देखिए ऐसा शुरू में ही आपको बताया था कि अच्छे लिस्टिंग गेन के लिए यहाँ अप्लाई करना ही है। साथ ही साथ अगर आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हैं तो भी ये ipo बुरा नहीं है, काफ़ी बेहतरीन ipo है। और निश्चित रूप से 2021 के अगर financial को छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी financial काफ़ी बढ़िया हैं, कंपनी ने काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट किया है। आ, तो ओवरऑल जो financial की हिस्ट्री है वो काफ़ी बेहतरीन है, तो इसलिए लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर इन्वेस्ट किया जा सकता है। और ऊपर से आपको यहाँ पर अच्छा खासा लिस्टिंग गेन मिल रहा है तो कोई बात ही नहीं है पूछने की। तो निश्चित रूप से आपने अप्लाई किया होगा, लेकिन अलॉटमेंट यहाँ पर बहुत ही कम लोगों को मिला है, लेकिन जिनको भी मिला है काफ़ी बढ़िया यहाँ पर प्रॉफिट होने की उम्मीद नज़र आती है। और देखिए यहाँ पर रेंज थोड़ा बड़ा रखा गया है, चार सौ चार से चार, चार सौ पाँच से पाँच सौ पाँच रुपये के बीच में, क्योंकि आपने देखा होगा कि मार्केट में कुछ दिनों से कोरोना का सिचुएशन बन रहा है, मार्केट में कभी भी गिरावट होता है और कभी भी उछाल आ जाता है, इसीलिए रेंज थोड़ा बड़ा रखा गया है। लेकिन निश्चिंत रहना है आपको, मुझे लगता है कि यहाँ पर पाँच सौ रुपये से ऊपर ऊपर के प्रीमियम के साथ ही लिस्टिंग होने की उम्मीद है। तो जिसको मिला है वो खुश रहें और निश्चित रूप से यहाँ पर जो उनको प्रॉफिट हो रहा है उसको एंजॉय करें। अब देखिए यहाँ पर अब बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न ये भी है कि इसमें करें क्या, लिस्टिंग के बाद इसको बेच दें या रखें। तो निश्चित रूप से आपने देखा होगा पिछले ipo से आपको एक्सपीरियंस भी मिला होगा कि ipo शुरू में बढ़ता तो है लेकिन बढ़ने के बाद उतनी ही तेज़ी से गिरता भी है। तो आपको मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर जब भी ये लिस्ट हो, अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए इसको ख़रीदा है तो निश्चित रूप से एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना है आपको और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ इसमें बने रहना है। और जब भी उस स्टॉप लॉस के नीचे प्राइस आएगा आपका यहाँ पर प्रॉफिट बुक हो जाएगा। और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में फ़ायदा ये होता है कि जितना ये ऊपर जाएगा आपका जो डिफरेंस है, जो स्टॉप लॉस है वो भी बढ़ता जाएगा और आपको यहाँ पर जो प्रॉफिट है वो मैक्सिमम होने के चांसेस रहते हैं। तो जो यहाँ पर ये अपडेट थी इस ipo से रिलेटेड और मैं आपको बोला हूँ कि मेरे ट्विटर अकाउंट को भी फॉलो करें क्योंकि वहाँ पर मैं अपडेट देता रहता हूँ। यहाँ पर सारी न्यूज़ को अपडेट देना पॉसिबल नहीं हो पाता, इसलिए मैं वहाँ आपको अपडेट देता हूँ। तो आप हमारे ट्विटर पर भी फॉलो कर लें जिससे आपको सभी अपडेट सबसे पहले मिलती रहें। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।